हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित कक्षा तीन व चार कार्य पत्रक सात। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों देखिए, पहला प्रश्न है, चॉकलेट का टूटा हिस्सा कौन सा है? तो बच्चों देखिए, हमें इनमें से बताना है कि जो चॉकलेट है उसका टूटा हिस्सा कौन सा है इनमें से। तो देखिए बच्चों, ये हिस्सा यानी कि इस तरह से एक दो तीन चार पाँच, तो एक दो तीन चार पाँच, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल यहाँ पे सही है। अगला है बच्चों, सौ सौ दस कितने हो गए? सौ में सौ जोड़ा, दो सौ, दो सौ में दस जोड़ा, दो सौ दस, और ये कितने हैं? दो, तो ये कितने हो जाएंगे कुल? ये हो जाएंगे दो सौ बारह। ठीक है बच्चों, अगला है कौन कौन सी संख्याएं खाली बॉक्स में आएंगी? तो देखिए एक सौ दो, एक सौ चार, एक सौ छः, यानी कि दो दो इसमें जुड़ रहा है। एक सौ छः, एक सौ आठ, एक सौ आठ में दो जोड़ा एक सौ दस, एक सौ दो में दो दो जोड़ा तो एक सौ बारह। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। अगला है किस घड़ी में छः बजे हैं? तो देखिए बच्चों, यहाँ घंटे की सुई छः पे है और मिनट की सुई बारह पे है, तो सी में हमारे कुल छः बज चुके हैं। अगला है बच्चों, एक खरगोश एक बार में चार कदम कूदता है, तो एक बार में चार कदम कूदता है, वह कौन कौन सी संख्याओं पर कूदता हुआ आएगा? तो देखिए बच्चों, जीरो से चार पे, चार से आठ पे, आठ से बारह पे है और बारह से सोलह पे, सोलह से बीस पे, बीस से चौबीस पे और चौबीस के बाद अट्ठाईस। ठीक है बच्चों, चार चार कदम वो इस तरह से कूदेगा। तो इनमें से हमारा ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। डाकिया द्वारा सप्ताह भर में बांटी गई चिट्ठियों का विवरण दिया गया है। देखिए बच्चों, सोमवार को कितनी बांटी है? छः, मंगलवार को तीन, बुधवार को चार, गुरुवार को दो, शुक्रवार को तीन और शनिवार को तीन, तीन छः, तीन नौ एक दस। ठीक है बच्चों, तो यहाँ बोला गया है शनिवार को मंगलवार से कितनी चिट्ठियाँ अधिक बांटी गई है। तो देखिए बच्चों, शनिवार को दस और मंगलवार को तीन, तो कुल कितनी चिट्ठियाँ ज़्यादा बांटी गई है? सात। तो सी ऑप्शन हमारा यहाँ सही होगा। अगला है बच्चों, इनमें से आयताकार आकृति कौन सी है? तो बच्चों ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है, ये हमारी आयताकार आकृति होती है।
इनमें से किसका वजन दस किलोग्राम से अधिक है? तो बच्चों जूते का नहीं, गैस का नहीं, मोबाइल का नहीं, सिलेंडर का वजन दस किलोग्राम से ज़्यादा है। हिरण हर छलांग में सात कदम कूदता है, वह इनमें से कौन सी संख्या पर कूद सकता है? बच्चों सात सात कदम कूदेगा तो वो पाँच बार कूदेगा तो पैंतीस पे पहुँच जाएगा। सन 2021 में फरवरी महीने में कितने दिन थे? तो बच्चों सन 2021 फरवरी महीने में हमारे 28 दिन थे। इस त्रिभुज को रेखा पर काटने पर आकृति दो में कितनी भुजाएँ होंगी? तो देखिए बच्चों इस त्रिभुज को अगर हम इस तरह से काट देंगे तो इसमें कितनी आकृति होंगी? तो बच्चों देखिए इसमें कितनी भुजाएँ होंगी? तो देखिए बच्चों कितनी भुजाएँ हो जाएंगी? इसकी हो जाएंगी चार, एक दो तीन चार। ठीक है बच्चों, तो ऑप्शन बी हमारा सही है। अगला है रीना के पास 21 फूल हैं, वह सभी फूलों को तीन फूलदान में बराबर बराबर संख्या में सजाना चाहती है। वह एक फूलदान में कितने फूल सजाएगी? तो देखिए बच्चों 21 फूलदान है, उसमें कितने तीन फूलदान है, 21 फूलों को कैसे सजाएगी? तो बच्चों एक फूलदान में वो सात फूलों को सजाएगी, तो कुल 21 फूल उसके तीन गुलदस्ते में आ जाएंगे। अंकिता तीन किलोग्राम आलू खरीद कर लाई, उसने एक किलोग्राम आलू की सब्जी बनाई। अब अंकिता के पास कितने किलोग्राम आलू बचे हैं? तो बच्चों तीन किलोग्राम लाई थी, एक की सब्जी बना ली तो कुल दो किलोग्राम उसके पास बचे हैं। लाइब्रेरी में चार सौ पचपन हिंदी, तीन सौ चौंसठ गणित व एक सौ अठहत्तर अंग्रेजी की किताबें हैं। लाइब्रेरी में कुल कितनी किताबें हैं? तो बच्चों हम इन सभी को जोड़ लेंगे, चार सौ पचपन, तीन सौ चौंसठ और एक सौ अठहत्तर। तो आठ और चार बारह, बारह और पाँच सत्रह हासिल एक, छः और छः बारह, बारह और छः अट्ठारह और एक उन्नीस हासिल एक, चार और चार आठ एक नौ, तो नौ सौ सत्तानवे कुल किताबें होंगी। पाँच सौ सेंटीमीटर इनमें से किसके बराबर है? तो देखिए बच्चों एक सेंटी सौ सेंटीमीटर में एक मीटर होता है, तो बच्चों 500 सेंटीमीटर में कितने होंगे? पाँच मीटर होगा। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ बिल्कुल सही है। अगला है कार्यपत्रक आठ। रानी की साड़ी की बॉर्डर के डिजाइन में दी गई आकृतियाँ कौन-कौन सी है? तो बच्चों देखिए एक त्रिभुज है और एक वृत्त आकृति है, तो ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। छः और सात बार, छः को सात बार जोड़ने पर कौन सी संख्या मिलेगी? तो बच्चों छः को सात बार हम जोड़ेंगे, तो छः को हम सात बार जोड़ते हैं। चलिए तो कितना हो गया ये? कितना हो जाएगा? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो कुल हो जाएगा ये बयालीस। तो ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है। दुपट्टे के बॉर्डर को कौन सी आकृति पूरा करेगी? तो बच्चों, इनमें से दुपट्टे की बॉर्डर को बी आकृति पूरा करेगी। इनमें से किसी वस्तु का भार तोलने के लिए आप किसका उपयोग करेंगे? तो बच्चों, किसी भी वस्तु का वजन को मापने के लिए हम तराजू का प्रयोग करेंगे। चित्र में कुल कितने मोती हैं? तो बच्चों, इनमें हम देखेंगे इस चित्र में कुल कितने मोती होंगे। देखिए, इसमें है हमारे सौ, ठीक है, इनमें है दस, इनमें है दस, इनमें है दस और खुले कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो ये है सात। तो हम इनमें जोड़ेंगे सौ, दस, दस, दस और सात, तो ये हो जाएंगे एक सौ सैंतीस कुल मोती हैं। अगला है बच्चों और उनकी पतंगों को तालिका में दिखाया गया है। तो देखिए बच्चों, रिद्धित कितनी पतंगे है उसके पास? दो, बेबी के पास है छः, नोनू के पास है एक, आद्या के पास है चार, अनिरुद्ध के पास है दो और ईशा के पास है तीन। ठीक है बच्चों, बेबी के पास आद्या से कितनी पतंगे ज़्यादा है? तो देखिए बच्चों, बेबी के पास छः है और आद्या के पास सात है, तो छः में से चार घटाएंगे तो कितनी पतंगे ज़्यादा है? दो। इनमें किस आकृति के कोने हैं? तो बच्चों किस आकृति के कोने हैं? तो बच्चों पतंग के कोने हैं। देखिए ये पतंग के कोने होते हैं। पलड़ा बी में कितना वजन जोड़े कि तराजू के दोनों पलड़े वजन में बराबर हो जाए? तो देखिए बच्चों, यहाँ एक किलोग्राम है यानी कि एक हज़ार ग्राम, ठीक है, और यहाँ पाँच सौ ग्राम है तो पाँच सौ ग्राम में हम पाँच सौ ग्राम और जोड़ेंगे तो ये दोनों पलड़ों का वजन बराबर हो जाएगा। अगला है बच्चों, एक प्लेट में छः जलेबी है तो बारह प्लेटों में कितनी जलेबी होगी? तो बच्चों एक में छः है तो बारह में कितनी होगी, इसे गुणा करेंगे तो ये हो जाएगी बहत्तर जलेबी। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है। इकतीस जनवरी 2021 को रविवार है, तीन फरवरी को कौन सा दिन होगा? तो बच्चों तीन फरवरी को बुधवार होगा। दी गई टाइल का प्रयोग किस विकल्प में हुआ है? तो बच्चों दी गई टाइल का प्रयोग इस वाले विकल्प में हुआ है। अगला है, मोहन के पास कुल पैंतीस लड्डू है, वह उन्हें बराबर संख्या में कुल पाँच डिब्बों में रखता है। प्रत्येक डिब्बे में कुल कितने लड्डू आएंगे? तो बच्चों देखिए उसके पास पैंतीस लड्डू है, पाँच डिब्बों में वह उसे रखेगा तो कुल कितने डिब्बे में रखे, कितने लड्डू रखेगा एक डिब्बे में? सात। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। इनमें से कौन सा लगभग एक सेंटीमीटर लंबा है? तो बच्चों इनमें से एक हमारा जो पासा होता है वो एक सेंटीमीटर लंबा है। विराट कोहली ने क्रिकेट मैच में 89 रन बनाए। शतक बनाने के लिए विराट कोहली को कितने रनों की और ज़रूरत है? तो बच्चों, शतक में हमारे सौ रन होते हैं। 89 उसने बनाए तो उसे और कितने रन चाहिए? तो बच्चों, उसे 11 रन और चाहिए। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, आधे किलोग्राम का दोगुना कितना होता है? तो बच्चों, एक किलोग्राम में आप सभी को पता होना चाहिए, एक किलोग्राम में हमारा 500 ग्राम होता है। ठीक है? तो अब 500 ग्राम को हम क्या बोल सकते हैं? आधा किलोग्राम भी हम इसे बोल सकते हैं। ठीक है? तो 500 ग्राम है और तो बच्चों इसका दो गुना 500 का डबल कितना हो जाएगा? 1000 ग्राम में हम एक किलोग्राम भी इसे बोल सकते हैं। ठीक है? तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है। तो बच्चों इस तरह से आप सभी अपनी WORKSHEET को हल करें। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।